सेहत के लिए अच्छा वाला momos आज हम बनाएँगे और इसका मज़ा लेंगे। नमस्ते दोस्तों, welcome back. आज हमने लाए हैं आप लोगों के लिए आप लोगों के फेवरेट momos. आज हमने लाए हैं विदाउट ओनियन गार्लिक से momos. आइए दोस्तों बनाते हैं आप लोगों की फेवरेट momos घर में। कभी-कभी आपने देखे होंगे momos में ओनियन भी आता है, लेकिन आज हमने आए हैं इसको बनाने में बहुत इजी है और टेस्टी भी। आइए दोस्तों बनाते हैं और इसका मज़ा लेते हैं। एक लाइक तो बनता है, एक लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। विदाउट ओनियन वाला momos आइए दोस्तों बनाते हैं और इसका मजा लेते हैं। आप इस चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नए नए रेसिपी के लिए और घंटी जरूर दबाइए। आप एक लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए ताकि सब बना सके हेल्दी momos घर में। अब बाहर क्यों खाना। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी जरूर दबाइए ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको पहले पहुंच जाए।
हमने एक कप ग्रेटेड गाजर लिए हैं, एक कप Fresh Paneer लिए हैं, एक कप मैदे लिए हैं, पाँच कटा हुआ हरे मिर्ची लिए हैं। हमें ये सब चीज़ चाहिए मोमो बनाने के लिए, हेल्दी momos. एक कढ़ाई लेते हैं, कढ़ाई में वन फोर्थ ऑयल लिए हैं। अब इसमें पनीर को डाल रहे हैं। पनीर को डाल दी। हम यहाँ पर पनीर को 10 मिनट तक धीमी आंच में फ्राई करेंगे। हम यहाँ पर वन फोर्थ सॉल्ट डाल रहे हैं। आप लोगों को पता होगा Fresh Paneer में थोड़ा पानी होता है। पानी सुखाने के लिए हम यहाँ पर पनीर को फ्राई करें। थोड़ा ब्राउन हो गया है, देखिए अच्छे से बन गया है, पानी सूख गया है। अब इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। उसी कढ़ाई में हम यहाँ पर ग्रेटेड गाजर को डाल रहे हैं। हम यहाँ पर फ्राई करेंगे। मिक्स कर लिया। अब यहाँ पर मिर्ची, कटा हुआ मिर्ची को डाल रहे हैं। अब इसको मिक्स कर लेते हैं। अब वन फोर्थ सॉल्ट डालेंगे। सॉल्ट डाल दिए, वन फोर्थ काली मिर्ची। अब ये सबको मिक्स कर लेते हैं। देखिए हमारा गाजर बन गया है। अब इसमें पनीर फ्राई किया हुआ पनीर को डालेंगे। अब ये सबको मिक्स करके दो मिनट तक फ्राई करेंगे। देखिए हमारा स्टफिंग अब रेडी है। अब इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। हम ये सबको एक साइड में रख लेते हैं ताकि ये ठंडा हो जाए। डो बनाने के लिए हम यहाँ पर एक कप मैदा लिए हैं, हाँ वन फोर्थ सॉल्ट लिए हैं। अब ये सबको मिक्स कर लेते हैं।
अब मैदे में थोड़ा सा स्पेस बना लिए। अब इसमें टू टेबलस्पून ऑयल ले रहे हैं। अब इस मैदे में ये ऑयल को अच्छे से रगड़ रगड़ कर इसको मिक्स करना है ताकि ऑयल मैदे में आ जाए, अच्छे से मिल जाए। अच्छे से हमने मिला लिया ऑयल को। देखिए हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। इसका कलर भी चेंज हो गया है मैदा का। अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी देंगे। अब इसका डो बनाएंगे। देखिए हमारा डो तैयार है। अब इसको बाहर से तेल लगाकर इसको कवर कर लेते हैं दस मिनट तक। उसी वक्त हम चटनी बनाने के लिए हम टमाटो को बीच से कट कर लिए। अब इसको बॉईल करेंगे। कढ़ाई लिए हैं, कढ़ाई में एक कप पानी लिए हैं। अब इसमें कटा हुआ टमाटो को डालेंगे। जल्दी जल्दी बॉईल होने के लिए हम यहाँ पर टमाटो को कट कर लिए हैं। कटा हुआ टमाटो को डाल रहे हैं। अब इसको कवर कर लेते हैं। अब डो को तेल लगाए थे, अब इसको अच्छे से मसल लेते हैं। देखिए कितना स्मूथ बना है। अब इसको और एक बार मसल लेते हैं। मसल लिए। अब इसका गोल बनाएंगे। डो का एक हिस्सा लिए हैं। अब इसको दोनों हाथों से रगड़ लेते हैं ताकि ये लंबा हो जाए। देखिए दोस्तों, हमने इसको लंबा कर लिए हैं। अब इसको सेम हिस्से में इसको कट कर लेते हैं। सेम हिस्से में कट कर लिए। अब इसको हाथों से गोल गोल कर लेते हैं। रोटी के गोला के जैसे हम इसको गोल कर लेते हैं। देखिए हमारा सब गोल बना लिए हैं। अब इसको बेलन में थोड़ा बेलते हैं रोटी के जैसा। देखिए दोस्तों, बेलन में हमने बेल लिए हैं, हमने रोटी बना लिए हैं। हमारा रोटी सब तैयार है। अब इस रोटी में हम ये स्टफिंग को डालेंगे। सेम हिस्से का स्टफिंग देंगे सब रोटी में। सेम हिस्से का स्टफिंग दे दिए हैं सब में। अब इस रोटी के एक साइड में हम पानी लगा रहे हैं। अब इसको ऐसे जॉइंट करेंगे। आप जैसा साइज देना चाहते हैं तो उसी साइज दे सकते हैं। पानी देने से ये गम बन जाता है, इसलिए अच्छा इजी होता है जोड़ने में और साइज बनाने में। आप जैसा साइज बनाना चाहते हैं। हम यहाँ पर मोदक बना रहे हैं। मोदक का साइज हम यहाँ पर दे रहे हैं।
देखिए हमारा मोदक बन गया है, अच्छे से साइज बना लिए हैं। अब इसका एक्स्ट्रा हिस्सा निकाल लेते हैं। देखिए इसी तरह बाकी momos भी बना लेते हैं। हम यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट शेप दिए हैं momos को। हमारे टमाटो भी बॉईल हो चुका है, गैस ऑफ कर लेते हैं। देखिए एक कढ़ाई लिए हैं, कढ़ाई में तीन कप पानी लिए हैं। पानी का उबाल आ गया है। अब इसमें एक बर्तन लिए हैं, बर्तन में तेल लगाए हैं। अब इसी बर्तन में हम momos को रखेंगे। सब momos को रखने के बाद अब इसको 20 मिनट्स तक कवर कर लेते हैं ताकि इसका उबाल आ जाए, ये पक जाए। बॉईल किया हुआ टमाटर ठंडा हो गया है। अब इसका छिलका निकाल लेते हैं। हम यहाँ पर इसका छिलका नहीं चाहिए, इसलिए छिलका निकाल रहे हैं चटनी बनाने के लिए। अब इसको ब्लेंड में डालते हैं। वन फोर्थ सॉल्ट लिए हैं, तीन सूखी मिर्ची लिए हैं। अब इसको ब्लेंड कर लेते हैं। देखिए हमारा momos तैयार है। अब इसको स्टीम से बाहर निकाल लेते हैं। अब चटनी भी तैयार है और momos भी। अब इसका प्लेटिंग कर लेते हैं। आइए दोस्तों खाते हैं हेल्दी momos विद टेस्टी चटनी। खुद खाते हैं, सबको खिलाते हैं। स्वस्थ खाइए, स्वस्थ रहिए। हमारे वीडियो को एक लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हेल्दी हेल्दी रेसिपी के लिए। Thank you for watching.
हमारे वीडियो को एक लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्ते, thank you for watching.